क्या आप जानते हैं कि रात में जुगनु क्यों चमकता है? रात अंधेरी हो तो जुगनु का बारी-बारी से चमकना और बंध होना रमांचक और मनुहारी होता है। जुगनू लगतार नहीं चमकते बलकि एक निश्चित अंत्राल में ही चमकते हैं और बंध होते हैं। बेग्यानिक रोबर्ट बायल ने सन 1667 में सबसे पहले कीटों से पैदा होने वाली रोस्नी की खोजगी। जुगनू के कुछ परजातियों में काफी रोस्नी पैदा होती हैं। ऐसी किसमें दच्छीन अमेरिका और वेस्ट इंडिज में फाई जाती हैं। गौरत लभे की रोस्नी पैदा करने वाली कीटों की करीब एक हजार परजातियां खोजी जा चुकी हैं। जिन में कुछ बैक्टिरिया, कुछ मचलिया, कुछ किस्म के सेवाल, घोंगे और केकडों में भी रोस्नी पैदा करने का गुन होता हैं। लेकिन इन में सबसे जादा लोग प्रिये जुगनू हैं।